Hello guys, welcome back to Satya classes. तो आज हम करने वाले हैं class 12 Physics के Top 50 MCQ। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट MCQ है। Final Revision के लिए हम इस MCQ को कर रहे हैं, तो आपको कंप्लीट वीडियो को जरूर देखना है। आपको ट्राई करना है कि आप सारे के सारे क्वेश्चन को जरूर से जरूर सॉल्व कर लो, क्योंकि अब तक आप पूरे के पूरे फिजिक्स को पढ़ चुके हो। अब हम एक तरह से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम उसको हम कर रहे हैं, तो ज़्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करते और बढ़ते अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि the figure given below shows a distribution of charges, the flux of electric field due to the these charges through the surfaces। मतलब ये आपको जो है सरफेस एस दिया हुआ है, तो इसके जरिए आपका कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो बाहर जाने वाला है। तो अगर आपने गॉस लॉ पढ़ा होगा तो उसके अकॉर्डिंग हमें पता है कि फाई इज इक्वल टू क्या होता है कि कोई भी जो आपका चार्ज इनक्लोज अपॉन में एप्सिलॉन नॉट। यहाँ पे चार्ज इनक्लोज कितना है, एक प्लस क्यू है और एक माइनस क्यू है, तो ये तो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ हमारे पास बचेगा एक क्यू, तो हम कह देंगे क्यू अपॉन में एप्सिलॉन नॉट ही हमारा हो जाने वाला है। That is option number A हमारे यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड की all charges on a conductor must reside on its outer surface, this statement is true for. मतलब आपको पता होगा कि जो कंडक्टर होता है ना, तो कंडक्टर में अगर कोई भी चार्ज, अगर पॉजिटिव चार्ज मान लो आउटर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज है, तो आपके आउटर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज ही होगा, चाहे आपका ये हॉलो रहे या फिर आपका क्या रहे, आपका पूरा एक तरह से सॉलिड रहे। लेकिन इसके अलावा अगर स्मूथ एज भी रहता है ना, मतलब दूसरे तरह का स्ट्रक्चर भी होता है, तो भी बस ये होता है कि जो चार्ज है ना वो इसके हमेशा आउटर सरफेस पर ही होता है। बस ये होता है कि जहाँ पर ज़्यादा एज जो स्मूथ है तो वहाँ पर जो है वो चार्ज का जो कंसंट्रेशन वो थोड़ा ज़्यादा होता है, लेकिन चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना वो सिर्फ और सिर्फ आउटर सरफेस पर ही होता है। तो हॉलो स्फीयर भी होगा, सॉलिड एंड हॉलो स्फीयर भी होगा और कंडक्टर विद स्मूथ एज भी होगा। तो ऑल ऑफ दीज जो है इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड की an electric dipole of dipole moment P is placed in a uniform external electric field. मान लो ये आपका यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, इसके अंदर हमने क्या कर दिया, हमने एक डायपोल को रख दिया। अगर हम डायपोल को रखते हैं ना तो टॉर्क आपका क्या होता है, टॉर्क इज इक्वल टू होता है पीई साइन थीटा। टॉर्क की वैल्यू क्या होती है, पीई साइन थीटा। अगर हम यहाँ से आप देखोगे ना कि अगर हम थीटा की वैल्यू अगर आप जीरो रखते हैं या फिर 180 डिग्री रखते हैं तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, आपका जो है टॉर्क अलग आएगा, टॉर्क यहाँ पर आपका मिनिमम आएगा। लेकिन अगर थीटा की वैल्यू 90 डिग्री अगर हम करते हैं तो यानी कि जो ई है मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और वो जो आपका क्या है डायपोल मोमेंट है वो परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो इस केस में क्या हो जाएगा, आपका टॉर्क जो है वो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम आने वाला है। तो हमसे कुछ क्या पूछ रहा है कि torque experience by the dipole is E dot P, नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है। और इसमें है कि torque is zero if P is perpendicular to E, नहीं, torque is maximum if P is perpendicular to E, बिल्कुल ये करेक्ट है कि अगर जो आपका डायपोल है और इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन जो है वो परपेंडिकुलर है तो उस केस में टॉर्क जो है आपका मैक्सिमम आता है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, आपके दो स्फेरिकल कंडक्टर हैं, दोनों की कैपेसिटी सी है और इस पर पोटेंशियल एक में वी है और एक में माइनस we है, और इसे हमने कनेक्ट कर लिया by means of fine wire से, तो लॉस ऑफ एनर्जी आपको बताना है। तो अगर दोनों स्फेरिकल जो आपके कंडक्टर है ना, और इसमें इक्वल अगर हम बात करें, इक्वल एंड अपोजिट चार्ज है, क्योंकि आपका पोटेंशियल क्या है, वी और माइनस we है, लेकिन जैसे हम इसे कनेक्ट करेंगे ना तो इसके अंदर कोई भी जो चार्ज है, तो यहाँ पर आपको कोई भी चार्ज का जो कंडक्टर में डिस्ट्रीब्यूशन है वो नहीं होने वाला है, यानी कि जो आपका पूरे के पूरे जो स्टोर चार्ज है ना वो आपके क्या हो जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, जितने भी स्टोर चार्ज है वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, इसका भी और इसका भी। तो अगर हम बात करेंगे कि, कि आखिरकार कितना आखिरकार आपका जो है एनर्जी का लॉस होने वाला है, तो एक से कितना लॉस होगा, हाफ सी वी स्क्वायर, दोनों से कितना हो जाएगा, two times of half C V square, two से टू कैंसिल हो जाएगा, आपका बच जाएगा सी वी स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, आपको है कि एक सर्किट जाओ जहाँ पे सी वन की वैल्यू है two microfarad, charge stored in the capacitor C two के अंदर कितना है, two times of C one, तो हम कह सकते हैं कि सी टू के अंदर कितना है, हम यहाँ पर लिख सकते हैं फोर माइक्रोफेराड भी हम इसके अंदर लिख सकते हैं कि सी टू की वैल्यू क्या है, two times of C one, और सी वन की वैल्यू आपके पास टू माइक्रोफेराड है, तो सी टू की वैल्यू हो गई फोर माइक्रोफेराड। और हमें इसके अंदर निकालना हमारे पास क्या है, charge stored in the capacitor C two, तो चार्ज आखिरकार कितना स्टोर होना है हमें ये निकालना। तो चार्ज की वैल्यू होता है Q is equal to C V, तो यहाँ पे अगर सी टू के अंदर निकालना तो सी टू का कितना चार है, और अगर हम पोटेंशियल की बात करेंगे तो इसके अंदर पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, टेन we है, तो फोर मल्टीप्लाई टेन मतलब आपका यहाँ पर फोर्टी माइक्रोकूलम आ जाएगा। That is option number D आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक हॉलो मेटल स्फीयर है जिसकी रेडियस फाइव सेंटीमीटर है, इस charge such the potential on its surface, जो पोटेंशियल है वो कितना हो जाता है, सिक्सटी we होता है। तो potential at the centre of sphere, तो आपको पता होना चाहिए कि जो चार्ज है ना वो आपका कहाँ पर है, सरफेस के ऊपर ही रहता है, तो मतलब इन साइड कोई भी चार्ज नहीं है। अगर इन साइड कोई भी चार्ज नहीं है तो जो आपका जो पोटेंशियल होगा ना, अगर हम सेंटर की बात करेंगे सेंटर ऑफ स्फीयर पर, तो वो आपका कितना हो जाएगा, वहां पर आपका हो जाएगा जीरो, क्योंकि सेंटर पर पोटेंशियल कितना हो जाता है आपका जीरो हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल दिया हुआ है, वी की वैल्यू दी है जो कि एक्स का फंक्शन है, रेशो बताना है of electric field at x is equal to two and x is equal to three पर आखिरकार आपका क्या रेशो होने वाला है। तो आपको पता है कि ई जो होता है वो कितना होता है, minus d V by d x भी हम इसे लिख सकते हैं। ई is equal to क्या होता है, minus d V by d x. अगर minus d V by d x है तो हम इसका पहले आप क्या कर दोगे, आप डेरिवेशन करोगे, जैसे आप इसे डेरिवेट करोगे ना तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाने वाली है, तो यहाँ से जो आपका टू एक्स स्क्वायर है ना ये आपका क्या बन जाएगा, हम, हमारा बन जाएगा फोर एक्स हमारे यहाँ पर, पर बन जाएगा, ये बन जाएगा फोर एक्स और प्लस में आपका क्या आ जाएगा फाइव आपका यहाँ पर आ जाने वाला है। लेकिन अगर हम बात करते हैं electric potential with function of x by ratio, और यहाँ पे आपको मैग्नीट्यूड निकालना है। अब आपकी ये वाली वैल्यू आ गई, अब x is equal to to एक बार रखोगे, एक बार रखोगे x is equal to three, जब दोनों को रखोगे उसका जब कैलकुलेट करोगे ना तो आपका जो करेक्ट वैल्यू है वो option number C thirteen by seven आपका यहाँ पर आ जाएगा। क्योंकि अगर हम टू रखते हैं तो एक बार चेक भी कर लेते हैं, फोर टू जा एट, एट और फाइव कितना हो जाता है आपका थर्टीन, यहाँ पर आपका थर्टीन आ गया, थ्री रख दिया तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व प्लस फाइव आपका आ जाएगा सेवनटीन। तो जैसे आप इसे डिवाइड करोगे तो आपका option number C thirteen by seven आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट आपका कि दो पॉइंट चार्ज है प्लस क्यू और माइनस क्यू आपको यहाँ पर गिवन है, जिसका कि एक फिक्स्ड पोजीशन हमारे पास दिया हुआ है माइनस डी कॉमा जीरो और डी और D comma zero respectively of X Y. मान लो हमारा ये है तो एक चार्ज आपका यहाँ पर है प्लस क्यू और एक यहाँ पर है माइनस क्यू और ये है जीरो कॉमा जीरो, तो ये हो जाएगा माइनस डी, ये हो जाएगा माइनस डी और ये हो जाएगा आपका प्लस डी। अगर हम बाई कॉम्पोनेंट पर रखते हैं ना, अगर कोई भी अगर हम कोई भी चार्ज अगर हम बाई के ऊपर रखेंगे तो वो हमारा हमेशा कैसा होगा, वो आपका कैसा होगा, हमेशा इक्वेटोरियल लाइन पर ही आपका लाई करने वाला है, ठीक है। तो वो हमेशा आपका इक्वेटोरियल लाइन पर ही पर ही लाई करेगा। तो अगर हम आठवें की बात करेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि जो ई है ना at all point on the y axis is along I, मतलब वो आई की ही अलोंग हमेशा रहने वाला है, क्योंकि इस पर अगर कोई भी पॉइंट कहीं पर भी रखोगे ना तो वो हमेशा कहाँ रहेगा, इक्वेटोरियल लाइन पर रहेगा। इसीलिए हम कह देंगे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है सारे पॉइंट पर जो बाई एक्सिस पर है वो डायरेक्शन होगा किसके किसके के अपोजिट होगा, वो डायपोल के अपोजिट ही आपका होने वाला है, जो कि आई के अलोंग है, मतलब एक्स एक्सिस के अलोंग ही आपका लाई करेगा। तो हम कह देंगे कि जो जितने भी पॉइंट है बाई एक्सिस पे वो आई के आई यूनिट जो है ना वो उसके अलोंग जो है लाई करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, एक ए मीटर लगा हुआ है, वोल्ट मीटर लगा हुआ है, सोन इन द अगर रीडिंग है वोल्ट मीटर की 2.4 वोल्ट और आपकी जो है ए मीटर, जो ए मीटर की रीडिंग है वो 0.6 एम्पेयर है, मतलब ये आपका करंट हो गया, ये आपका वोल्ट हो गया और आपको आर निकालना है। तो आपको पता है कि V equal to I R होता है, तो हम लिख सकते हैं R equal to V upon में आई। यहाँ से आपको V given है 2.4, I given है 0.6। जैसे आपका आप इसे कैलकुलेट करोगे तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर आएगा, तो यहाँ पर आपका इक्वल टू फोर आपका यहाँ पर आ जाएगा। आप V की वैल्यू रख दोगे, I की वैल्यू रख दोगे तो आपका इक्वल टू फोर ओम आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फिर क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा कि the slope of the graph showing in the variation of potential difference on X axis and current on the Y axis given conductor. अगर किसी कंडक्टर की अगर हम बात करेंगे ना तो उसके अंदर क्या होता है, मान लो अगर हम आई वी का ग्राफ बनाते हैं तो वी ये रहा और आई ये रहा, तो इसका ग्राफ कैसे बनता है, कुछ इस टाइप का हमारा ग्राफ जो है वो देखने को मिलता है। अगर इसके स्लोप की बात करोगे तो स्लोप क्या हो जाएगा, जो बाई बाई एक्सिस पे, बाई एक्सिस पे क्या है आपका आई है और आपका क्या यहाँ पे एक्स एक्सिस पे आपका वी है। अगर आई अपॉन में वी की बात करोगे तो आपको पता है वी इक्वल टू क्या होता है, I R होता है। तो आई अपॉन में वी क्या हो जाएगा, वन अपॉन में R equal to I upon में वी। अब तो मतलब कि जो आई अपॉन में वी है ना वो क्या आ गया, reciprocal of resist reciprocal of resistance आपका जो है हो गया। तो यहाँ पर आ जाएगा option number C, reciprocal of resistance. इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि एक मेटेलिक रेसिस्टर है जो कि कनेक्ट किया गया है बैटरी के साथ। अगर number of collision of a free electron with the lattice is somehow decrease, अगर कोलिजन को हम डिक्रीज करेंगे ना तो इस केस में क्या होता है, जैसे अगर आप कोलिजन को डिक्रीज करोगे ना तो उसमें आपका क्या होता है कि जो जो रिलैक्सेशन टाइम है वो आपका बढ़ जाता है। अगर कोलिजन टाइम घटा तो रिलैक्सेशन टाइम बढ़ जाएगा, और जैसे ही रिलैक्सेशन टाइम बढ़ता है जिसके कारण क्या होता है कि आपकी जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है ना इलेक्ट्रॉन की वो भी आपकी बढ़ जाती है, और जैसे ड्रिफ्ट वेलोसिटी बढ़ेगी तो उसमें क्या होगा कि आपका करंट भी बढ़ जाने वाला है। तो हमसे आपको पूछ रहा है कि करंट बिल, तो वो आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा।
फिर हमारे पास नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको पोटेंशियल डिफरेंस दिया हुआ है ए और बी के बीच में, जो कि सिक्सटीन वोल्ट है। ए और बी के बीच में कितना है, सिक्सटीन we है। वो which of the following statement is correct, कि कौन सा करेक्ट है। तो हम सबसे पहले टू एम के लिए निकालते हैं, हमें पता चल जाएगा। अगर यहाँ पर सिक्सटीन वोल्ट है ना, तो यहाँ पर नाइन वोल्ट जो है वो खा रहा है, तो अगर हम सिक्सटीन में से नाइन घटा देंगे तो यहाँ आपका जो पोटेंशियल है वो कितना आ जाएगा, सेवन we आपका आ जाने वाला है। मतलब टू ओम पर कितना पोटेंशियल होगा, सेवन we होगा। अगर पोटेंशियल इतना है तो करंट क्या हो जाएगा, I is equal to V upon में आर. वी आपका कितना है, आपका जो है वो सेवन है, और आर जो है कितना है वो आपका कितना है, टू है। तो इसे कैलकुलेट करोगे तो three three point five ampere आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए में ही लिखा हुआ है कि current through the two ohm resistor is three point five ampere, जो कि एक करेक्ट बात है। बाकी सारे यानी कि अपने आप ही इनकरेक्ट हो जाते हैं। अगर आप इन्हें भी इस तरह से सॉल्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा। फिर नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि एक मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर है जिसमें टू हंड्रेड टर्न्स है, मतलब हमें एन दिया हुआ है, एन कितना है, टू हंड्रेड टर्न्स है, और आपको एरिया दिया हुआ है, मतलब ए की वैल्यू दी हुई है, और ये, ये आपको जो है मीटर में जरूर से जरूर चेंज कर लेना है। The magnetic field produced by the magnet is B, तो यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है। The deflection in the galvanometer coil is zero point two radian, तो आपको थीटा दिया हुआ है। When the current, मतलब आपको आई भी गिवन है two milli ampere, is pass through it the the torsional constant, तो टोर्सनल कांस्टेंट आपको निकालना है। तो अगर हम जो स्पाइरल स्प्रिंग है ना, अगर हम उसका टोर्सनल कांस्टेंट निकालते हैं तो उसके आपका फॉर्मूला क्या होता है कि K is equal to N A B I A B I और इंटू में अपोन में आपका आ जाता है थीटा। आपको क्या है कि एन आपको गिवन है, ये रहा, एरिया आपको गिवन है, आपको बी मैग्नेटिक फील्ड गिवन है, करंट भी गिवन है और थीटा भी आपको गिवन है। जब सबको पुट करके एक बार जरूर से जरूर खुद सॉल्व करोगे, जब इस, इस कंप्लीट आप सॉल्व कर लोगे ना तो इसका जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स आपका यहाँ पर आएगा। एक बार जरूर से आप अपने कॉपी में सॉल्व करोगे कि आखिर आपका ये करेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। आपको यूनिट का ध्यान रखना है कि सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में जरूर चेंज कर लेना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की दो parallel beam of positive charge moving in same direction. मान लो ये आपका पॉजिटिव चार्ज है, हम इसे ऐसे कर लेते हैं, ये ये आपका एक पॉजिटिव चार्ज इधर मूव कर रहा है, दूसरा भी पॉजिटिव चार्ज इधर मूव कर रहा है, और positive charge moving in the same direction bill, तो उसके साथ क्या होने वाला है? अगर दो parallel beam of positive charge ना सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं तो उसमें क्या होता है कि अगर वो सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं तो दोनों के दोनों जो पैरेलल करंट भी जो है ना वो भी आपका सेम, मतलब कि करंट भी आपका इसी डायरेक्शन में आ जाता है। और अगर जो करंट सेम डायरेक्शन में है तो वो क्या करते हैं कि एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लग जाते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर बी की अट्रैक्ट ईच अदर, तो फोर्टीन का बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की एक smallest value of B that can be set up at at the equator to permit a proton to speed इतना to to calculate around the earth. मतलब आपको यहाँ पर क्या निकालना है, आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है तो आपको आर जो वैल्यू है वो आपको पता है कि आर इक्वल टू क्या होता है, एम बी अपॉन में क्यू बी, ठीक है। अब इसमें क्या है कि सब कुछ आपको गिवन है, बी तो आपको निकालना ही निकालना है। अब आपको जो है वो रेडियस गिवन है, जो कि आपका रेडियस ये रहा, और यहाँ पे आपको जो मास ऑफ मास ऑफ प्रोटोन है वो भी आपका गिवन है, वेलोसिटी जो है वो भी आपको गिवन है, प्रोटोन ऑफ स्पीड इतना है, और जो आपको चार्ज इसकी वैल्यू आपको पता है one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन होती है। आप सब चीज़ को पुट करोगे, एक बार पुट करके देखोगे यहाँ पे आप कैलकुलेट करने पे आपकी जो वी की वैल्यू है ना वो one point six three into ten की पावर माइनस टेन आपका जो है आ जाने वाला है, that is option number A आपका यहाँ पर करेक्ट आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16 की magnetic field produce inside a solenoid of infinite length. अगर आपकी इनफाइनाइट लेंथ है, सोलेनोइड की इनफाइनाइट लेंथ है, बहुत ही लंबे तक यहाँ पर गया हुआ है, तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस आपका क्या होने वाला है? तो मैग्नेटिक फील्ड इसमें क्या बनता है, B equal to mu naught into में एन आई, और अगर बहुत सारे टर्न है ना तो हम इसे एन से मल्टीप्लाई भी कर देते हैं कि एन टर्न है। तो एक तो ये करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ये आपका सही है, और directly proportional to number of turn ये भी सही है, और inversely proportional to number of turn ये वाला गलत है। मतलब ए और बी सही है, that is option number D है कि both A and B is correct. फिर नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर 17 की the ultimate individual unit of magnetism in, अगर कोई भी, भी अगर आप मैग्नेट है हमारे पास, मान लो ये आपका बार मैग्नेट है, आप इसे जैसे ही कट करोगे ना, अगर एक नॉर्थ पोल है एक साउथ पोल है, इसे कट करने पर वापस आपका north pole south pole generate हो जाएगा। फिर से कट करोगे, फिर अगर आप इसे जितनी भी छोटी यूनिट कर दो ना, आपका हमेशा मैग्नेट डायपोल में ही रहेगा, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल उसके अंदर जरूर रहेगा। तो इसका option number C that is dipole आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18 की magnetic field line due to a bar magnet is same as the magnetic field line produced by. जो बार मैग्नेट के द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन प्रोड्यूस किया जाता है ना, वही सेम आपका सोलेनोइड के केस में भी होता है। तो सोलेनोइड अब आपका बहुत बार अगर आप पढ़ोगे भी ना तो कभी-कभी सोलेनोइड और बार मैग्नेट को हम एक तरह से भी देख सकते हैं। तो option number C that is solenoid जो है वो भी एक तरह से बार मैग्नेट के जैसा ही बिहेव करता है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सोलेनोइड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19 के फैराडे लॉ हम कैसे एक्सप्रेस करेंगे, किस फॉर्मूले में, induced EMF, magnetic flux in one turn और नंबर ऑफ टर्न्स। मतलब ये चीज तीनों चीज गिवन है, इस तीनों के बेस पे फैराडे लॉ को हम कैसे लिखेंगे। तो अगर हम मैथमेटिकली लिखते हैं ना फैराडे लॉ को इन तीनों के बेस पे, तो फैराडे लॉ जो है वो हो जाएगा आपका minus N D phi by D T. तो ये किसके अंदर गिवन है, that is option number B. तो 19 का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 20 की एक circular coil expand radially in a region of magnetic field. मतलब मैग्नेटिक फील्ड रीजन में रेडियली क्या कर रहा है, ये एक्सपेंड कर रहा है। And no electromotive force is produce, और उसके अंदर कोइल के अंदर कोई भी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स नहीं है। Choose the correct statement for the specific result. तो मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, ऐसा नहीं होने वाला है। Magnetic field is in the same plane as the circular coil and it may or may not vary. बिल्कुल ये वाला जो आपका करेक्ट है, कैसे मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि अगर वहां पर कोई भी ईएमएफ नहीं होगा ना तो जो सर्कुलर कॉइल है वो एक्सपेंड करेगा रेडियली किसके अंदर, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। जैसे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रेडियली एक्सपेंड करेगा तो इसका जो डॉट प्रोडक्ट होता है ना एरिया और फील्ड के बीच में, वो कितना हो जाएगा आपका जीरो के बराबर होता है। और इसी के साथ जो चेंज इन मैग्नीट्यूड है वो भी आपका कितना हो जाएगा जीरो, वो भी कितना होगा, वो आपका जीरो होने वाला है। मतलब कि ये वेरी कर भी सकता है और वेरी नहीं भी कर सकता, इसीलिए हम कह देंगे कि इसका option number B that is 20 का बी जो है वो आपका करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21 कि आपको करेक्ट बताना है एल और सी कंपोनेंट, कि एल जो है एलसी सर्किट में एल कैसा एनर्जी देता है और सी जो है उसमें कैसा एनर्जी रहता है। तो एल के अंदर जो होता है वो आपका मैग्नेटिक एनर्जी होता है और सी में इलेक्ट्रिकल एनर्जी, तो ऑप्शन नंबर बी में ही है, that is आपका ऑप्शन नंबर बी आपका 21 का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22 की to the graph that correctly represent the variation of reactance with angular frequency for a series of L series of LC combination. अगर एलसी कॉम्बिनेशन में आप रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी का अगर हम ग्राफ बनाते हैं ना तो कुछ इस टाइप का ग्राफ हमें देखने को मिलता है। तो हम कहेंगे कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो 22 का क्या हो जाएगा आपका डी जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 के एसी वोल्टेज को हमने सप्लाई किया है to a resistance R and inductor है एल इन ए सीरीज में, R and the inductive resistance जो आपका आर है और इंडक्टिव रिएक्टेंस है दोनों जो है कितने के इक्वल है, 3 ओम के इक्वल है। तो फेज डिफरेंस क्या होने वाला है, तो बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन पढ़ के बच्चे सोचते हैं कि बहुत ही ज़्यादा अजीब सा है, लेकिन हम सिंपल हम करेंगे क्योंकि हमें पता है कि टेन फाइव क्या हो जाता है, वो आपका होता है एक्सएल अपॉन में आर। अब हमें पता है कि एक्सएल अपॉन में आर दोनों जो आपका 3 ओम गिवन है, तो हम कह देंगे कि ये भी आ जाएगा 3 अपॉन में 3 जो कि 1 आ जाएगा। तो हम यहाँ से लिख देंगे five is equal to tan inverse one, और टेन इनवर्स वन आपका कितना होता है, तो टेन इनवर्स वन के अगर आप वैल्यू निकालोगे तो पाई बाई फोर रेडियन उसका आता है। तो 23 का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24 की to reduce the resonant frequency. अगर हम एलसीआर के अंदर एलसीआर सीरीज होती है ना उसके अंदर अगर हम रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी को रिड्यूस करना चाहेंगे with a galvano with a generator which of the following statement is correct, कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है। तो the generator frequency should be reduce नहीं, another capacitor should be added in parallel to the to the first, बिल्कुल सही, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है ना कि जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है उसकी वैल्यू क्या होता है, होती है वन अपॉन में टू पाई, एक मिनट, वन अपॉन में two pi under root L C. तो इसमें हमें क्या होता है ना, सी को हमें क्या करना होता है, इंक्रीज हो करना होता है। अगर हम चाहते हैं कि सी को इंक्रीज करें तो हम क्या कर देंगे, कोई भी एक दूसरा कैपेसिटर ना उसके पैरेलल में हम सबसे पहले लगा देंगे। जैसे हम पैरेलल में कोई और कैपेसिटर लगा देंगे ना तो इसका जो आपका जो फ्रीक्वेंसी है वो भी आपका क्या हो जाएगा, वो आपका बढ़ जाने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25 की एक स्मॉल सिग्नल वोल्टेज है V T V naught sine omega T applied क्या है across an ideal capacitor C, then the which of the following is correct result for it. तो कौन सा आपका करेक्ट होने वाला है। तो अगर हम बात करें एसी सर्किट के अंदर, तो एसी सर्किट में क्या होता है, आपका कैपेसिटर ही होता है, जिसके अंदर जो फेज डिफरेंस होता है ना, करंट, अगर आपका करंट और वोल्टेज के बीच में अगर फेज डिफरेंस होता है वो कितने का होता है, वो पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है, यानी कि करंट जो है वो वोल्टेज से 90 डिग्री पर लीड करता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो पावर की वैल्यू क्या होती है, we I we I cos आपकी 90 डिग्री हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे 90 डिग्री का फेज है, तो यहाँ पर पावर कितना आ जाएगा आपका जीरो के इक्वल आ जाने वाला है। यानी कि हम इसमें कह सकते हैं कि 25 में जो है अगर आप पूरा साइकिल लगाते हो कैपेसिटर का तो does not consume any energy from the voltage source, कि वोल्टेज सोर्स से वो कोई भी एनर्जी जो है वो आपका कंज्यूम नहीं करने वाला है। तो 25 का जो है ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26 कि एक नियॉन गैस डिस्चार्ज है एन ई प्लस आयन में moving through a cross section area of tube और second of right is two point nine into ten की power eighteen while one point two into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन मूव टुवर्ड, मतलब कि दोनों के नंबर बता रहे हैं कि एन ई प्लस कितना है, इतना है, और आपका अगर हम बात करें कि इलेक्ट्रॉन कितने हैं तो one point two into ten की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन है जो कि लेफ्ट की तरफ मूव कर रहे हैं सेम टाइम पर। तो आपको इलेक्ट्रॉनिक चार्ज बिंग और जो चार्ज कितना है वो इतना है, तो आपको नेट इलेक्ट्रिक करंट आपका क्या होगा। तो अगर हम इसके अंदर नेट इलेक्ट्रिक करंट निकालते हैं तो नेट इलेक्ट्रिक करंट कैसे निकालते हैं, जितने भी नंबर है किसके, एन ई के प्लस में जितने भी नंबर है किसके, इलेक्ट्रॉन के, दोनों को ऐड करके हम वापस ई से मल्टीप्लाई कर देंगे। मतलब ई की वैल्यू गिवन है आपको 1.6 और जो एन ई की जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो भी आपको गिवन है 2.9 इंटू टेन की पावर 18 और जो इलेक्ट्रॉन है वो भी आपको गिवन है 1.2 इंटू टेन की पावर 18। आप तीनों को पुट करोगे, यहाँ से आपकी जो करंट की वैल्यू आप कैलकुलेट कर दोगे। जैसे आप करंट की वैल्यू कैलकुलेट करोगे वो आ जाएगा 0.66 एम्पियर और किस तरफ, राइट की तरफ क्योंकि मूव करेगा तो इसमें आपका आ जाएगा टुवर्ड राइट, क्योंकि वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव करता है। नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर 27। तो क्वेश्चन नंबर 27 देखोगे तो which of the following statement is incorrect about capacitor. तो कैपेसिटर के बारे में कौन सा चीज इनकरेक्ट है। तो कैपेसिटर में हम सिंपल से बात कर लेते हैं कि कैपेसिटर में होता है क्या है। अगर हम कैपेसिटर में करंट निकालते हैं ना तो वो पहले तो बात तो हमें यही गलत दिख गया। क्यों? क्योंकि अगर हम करंट निकालते हैं तो I M sine omega t plus pi by two होगा, ना कि माइनस पाई बाई टू होगा। तो ये लाइन तो ऑटोमेटिक आपका क्या हो जाएगा, वो आपका रॉन्ग हो गया। तो where the amplitude of the oscillate current कितना हो जाएगा, वी एम अपॉन में ओमेगा सी। नहीं, यहाँ पर जो एम्पलीट्यूड भी आपका अलग होने वाला है, तो यही आपका इनकरेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इनकरेक्ट है, तो बाकी सारे आपके ऑटोमेटिक ही आपका करेक्ट हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका ट्वेंटी सेवन का करेक्ट है, मतलब इनकरेक्ट है, तो जो भी आपका ए ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट ट्वेंटी एट की एक मैग्नेट है और उसका मैग्नेटिक मोमेंट क्या है, कैपिटल एम है, पोल स्ट्रेंथ स्मॉल एम है, डिवाइड किया है दो इक्वल पार्ट में, जो कि आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो नया मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा। अब यहाँ पर अगर हम नया मैग्नेटिक मोमेंट निकालने निकालते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि जो एम डैश है वो तो आपके दो मतलब एम बाई टू आपका हो गया, ठीक है। और यहाँ पर जो लेंथ है वो आपकी सेम है, जितनी लेंथ पहले थी उतनी लेंथ आपकी बाद में भी है, कट करने के बाद लेंथ तो सेम ही है। तो एल डैश क्या है आपका, एल के इक्वल हो गया। तो अगर हम नया मैग्नेटिक मोमेंट निकालते हैं ना तो वो कितना हो जाएगा, M by two into L, मतलब हमारा हो जाएगा capital M by two, that is option number B आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 29 की the variation between V and I for a heater filament is represented by. अगर हीटर फिलामेंट में ना अगर वी और आई का ग्राफ बनाते हैं तो वो इस टाइप का ग्राफ आता है जो कि ऑप्शन नंबर ए में आपको दिखाया गया है। क्योंकि शुरू में क्या होता है, जैसे आप करंट को हीटर में बढ़ाते जाओगे तो वहां पर क्या होगा, वो ज्यादा हीट करेगा, इसीलिए वो उसका जो टेम्परेचर है वो भी बढ़ते जाएगा। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा इसके मतलब क्या होगा, उसका रेसिस्टेंस भी क्या हो जाएगा, वो बढ़ते जाएगा, और इसका मतलब वी भी जो है वो अपने आप ही इंक्रीज हो जाएगा।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी है कि आपका है कि थ्री इक्वल चार्जेस आपको दिए गए हैं क्यू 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 और vertices of triangle as shown in the figure, the magnitude of electric field intensity at the point C. तो पॉइंट सी पर आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या आएगी, तो आप दोनों के लिए अलग अलग एक तरह से आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालोगे कि ए के कारण सी पर कितना आएगा तो इधर आएगा और आपका बी के कारण इधर आएगा, दोनों का रिजल्टेंट आखिर कितना होने वाला है ना वो आपको एक बार निकालना पड़ेगा। तो अगर इसको आप पहले क्या करोगे, आप पहले ई निकालोगे। अगर हम इसके लिए ई निकालते हैं तो ई कितना आ जाएगा, इसके लिए और इसके लिए दोनों के लिए सेम आएगा, वो कितना आ जाएगा के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर आपका आ जाने वाला है, के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, क्योंकि इसका डिस्टेंस कितना है ए है, ये आपका आ जाएगा, इससे आपका आ जाएगा ई, और इन दोनों का जैसे आप रिजल्टेंट निकालोगे ना तो रिजल्टेंट आपका आ जाएगा ये वाला, that is Q root three four pi epsilon naught A square. Option number C आपका इसमें करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कि आपका एक सर्कुलर रिंग है जिसका डायमीटर दिया हुआ है, उसका रेसिस्टेंस इतना है, the charge that will flow through the ring if it is turn from the positron perpendicular to the uniform magnetic field of Tesla इतना to the positron parallel और to the position parallel to the field is about. तो कितना आखिरकार उसके अंदर होने वाला है, मतलब इसमें आपको क्या निकालना कि क्यों निकालना, आखिर कितना चार्ज उसके अंदर आएगा। तो इसके अंदर क्या है कि सब कुछ आपको गिवन है, बस एक एक करके ना आपको सब कुछ पुट करोगे। जैसे यहाँ पे आपका क्या है कि बी गिवन है, बी की वैल्यू गिवन है कितना है जी टू पॉइंट जीरो टेस्ला, are आपको गिवन है कितना जीरो पॉइंट जीरो वन आपका ओम दिया हुआ है। इसके साथ ही अगर हम बात करें कि आपका जो है क्योंकि डायमीटर दिया हुआ है तो हमसे रेडियस भी निकाल देंगे, तो रेडियस कितना आ जाएगा टेन की पावर माइनस वन मीटर आ जाएगा। थीटा वन शुरू में कितना है आपका नाइन्टी डिग्री है, बाद में हमने उसे टर्न कर दिया नाइन्टी डिग्री, तो आपका जो नया थीटा टू है वो कितना आ जाएगा जीरो डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें आप पहले क्यू निकालोगे, क्यू किससे निकालेंगे minus D phi by R से निकालेंगे, और डी फाई बाई कितना होता है B A cos zero degree minus cos ninety degree by R. इससे आप कैलकुलेट करके क्यू की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो वहां से अगर आप पूरा कैलकुलेट करोगे ना तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो सिक्स पॉइंट थ्री कुलम के बराबर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें करेक्ट आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की एलसीआर सर्किट में रेसिस्टेंस दिया हुआ है ट्वेंटी ओम और इंपिडेंस है ट्वेंटी ओम, तो phase difference between the current and voltage, अगर करंट और वोल्टेज के बीच में अगर हमें फेज डिफरेंस निकालना है, मतलब हमें फाई निकालना है, तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हम निकालेंगे इंपिडेंस। तो इंपिडेंस कैसे निकालते हैं, तो जेड इक्वल टू हो जाएगा आपका हो जाएगा under root R square plus में आपका हो जाएगा एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर। अगर हम इसमें आप इंपिडेंस निकालते हो, मतलब आपका जो जेड है वो आपका I think given है, तो इंपिडेंस आपका गिवन है ट्वेंटी ओम। अगर इस ट्वेंटी ओम में से अगर हम कैलकुलेट, इंपिडेंस गिवन है, आर गिवन है, तो आपका यहाँ से एक्सएल माइनस एक्सी निकालोगे ना, वो आपका किसके बराबर आ जाएगा, वो आपका जीरो आ जाएगा। जैसे ही एक्सएल माइनस एक्सी जीरो आ जाता है तो यानी कि आपका जो है टेन थीटा जो होता है, या फिर हम फाइव लिख सकते हैं कि टेन फाइव क्या होता है XL minus XC upon में आर। अगर ये आपका पूरा जीरो हो गया पोर्शन तो आपका टेन फाइव भी क्या हो जाएगा जीरो, यानी कि फाइव की वैल्यू आपकी जो है वो जीरो डिग्री आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की एक मैग्नेटिक डायपोल है जिसका अरेंजमेंट जो है of two magnetic pole of equal and opposite strength separated by कुछ distance is placed in a uniform magnetic field. तो आपका जो नेट मैग्नेटिक फोर्स है वो डायपोल पर क्या होने वाला है। अगर इस तरह से आपका ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है और यहाँ पे हमने डायपोल रख लिया, तो एक पर क्या लगेगा, इधर लगेगा एम बी और इधर भी लगेगा एम बी, तो दोनों के दोनों क्या करेंगे, आपस में कर देंगे कैंसिल। जैसे ही आपस में कैंसिल कर देंगे तो इसका क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा और वो हमेशा के लिए आपका जीरो होता है, तो is always zero. Option number A इसका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के आपको current in the resistance R will be zero, कि जो आर के अंदर ना आपका क्या है कि करंट कब जीरो होगा। तो अगर करंट कब जीरो होगा तो अगर हम ई नेट की बात करेंगे तो ई नेट कितना होता है, ई नेट होता है ई वन अपॉन में R one, small R one लिख देते हैं, ई वन अपॉन में आर वन हो गया, माइनस ई टू अपॉन में are to और अपॉन में वन अपॉन में R one plus one upon में are to, ये होता है। अगर हमें इसे जीरो करना है ना तो हमें ई वन अपॉन में आर वन को इक्वल करना पड़ेगा ई टू अपॉन में are to को। जब ये दोनों इक्वल हो जाएंगे कैंसिल करके आपकी क्या हो जाएगी वैल्यू जीरो आ जाने वाली है, यानी कि ई वन अपॉन में R one is equal to E two upon में are to होगा। तो ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है ई वन अपॉन में R one is equal to E two upon में are to, option number B आपका करेक्ट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। तो इस थर्टी फाइव में आपको क्या हुआ कि एक वायर है जिसकी लेंथ ए है, उसमें करंट I है एक्स एक्सिस के अराउंड और मैग्नेटिक फील्ड आपको यहाँ पर दिया हुआ है B equal to B naught आपको यहाँ पर गिवन है। तो मैग्नीट्यूड बताना है magnetic force on a wire is, तो वायर पर आखिरकार कितना मैग्नेटिक फोर्स होगा। तो एफ कितना होता है आपको पता है, आई इंटू में एल क्रॉस आपका बी होता है। तो यहाँ पर आपको जो है क्या कि आई आपको गिवन है, मतलब कि आई क्या है एक्स एक्सिस के अराउंड है, ए आपको जो है उसकी लेंथ गिवन है, मतलब कि लेंथ है ए दिया हुआ है, बी भी आपको यहाँ पर गिवन है। मतलब इन सबको पुट करके अगर आप एफ की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो आपको option number A under root ten B naught I A के इक्वल आएगा। एक बार इसे जरूर से जरूर कैलकुलेट करोगे, क्या आप इसे कैलकुलेट कर पाए या नहीं कर पाए, क्योंकि इसमें जो आपका क्रॉस प्रोडक्ट लगने वाला है। और यहाँ पर जो एल की वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, ए आई कैप के इक्वल होगा, तो यहाँ से आप इसे कैलकुलेट कर लोगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कि आपका एक रेसिस्टेंस है जिसका आपका आर है, but when it stretched to N times, जब हम इसे इस मतलब मान लो ये वाला वायर है, हमने इसे एन टाइम तक स्ट्रेच कर दिया, बहुत ही लंबा खींच दिया, तो इसका जो ओरिजिनल लेंथ है लेंथ से, तो इसका जो नया रेसिस्टेंस है वो आर डैश हो गया। तो रेशो बताना कि नया रेसिस्टेंस क्या है। तो जब भी हम रेसिस्टेंस में क्या करते हैं, किसी वायर को अगर हम खींचते हैं ना, स्ट्रेच करते हैं, तो इसमें क्या होता है, जो नया रेसिस्टेंस है वो एन स्क्वायर के बराबर हो जाता है। तो हम कह देंगे एन स्क्वायर रेशो वन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है N square ratio one. Next हमारे पास जो है थर्टी सेवन हमारे पास है। तो थर्टी सेवन में हमारे पास क्या है कि आपको यहाँ पर एक तरह से दिखाया गया कि अगर हम कि आपका जो है मैग्नेट को हम एंटर करवा रहे हैं, इसमें नॉर्थ पोल, इसमें भी नॉर्थ पोल, इसमें साउथ पोल और इसमें साउथ पोल की डायरेक्शन ये है, तो इसके कारण जो करंट इंड्यूस होगा ना वो किसके अंदर करेक्ट आपको दिखाया गया है। तो आपको पता है कि जब भी हम एन, अगर हम नॉर्थ पोल को किसी किसी सर्कुलर वायर में अगर हम एंटर करते हैं तो इसके अंदर की जो करंट की डायरेक्शन होती है वो भी एन होती है। एन मतलब आपकी यही वाली डायरेक्शन हो गई, तो ये वाला जो आपका करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका करेक्ट हो गया। इसमें क्या है अपोजिट है, ये भी आपका अपोजिट, क्योंकि इसमें एस बनेगा, मतलब इसमें ऐसे बनना चाहिए लेकिन इसका अपोजिट दिखाया गया और इसमें भी अपोजिट है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 38 की इलेक्ट्रॉन है अंदर under influence of Coulombic force, जिसका एक्सेलरेशन फाइव इंटू टेन के और twenty two metre per second square है। अगर सेम फोर्स हम लगाते हैं प्रोटॉन के ऊपर तो उसका एक्सेलरेशन आखिर क्या होने वाला है। तो इसमें क्या होता है, हमें पता है कि एक्सेलरेशन इज इक्वल टू क्या होता है, फोर्स अपॉन में मास। तो एक्सेलरेशन जो है वो मास के क्या हो जाएगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि एक्सेलरेशन ऑफ प्रोटॉन अपॉन में acceleration of electron is equal to mass of electron upon में मास ऑफ प्रोटॉन। अब सब कुछ आपको गिवन है और इसमें आपको एक चीज निकालनी है, मतलब हमें क्या निकालना है, एक्सेलरेशन ऑफ प्रोटॉन निकालना है। एक्सेलरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको गिवन है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और मास ऑफ प्रोटॉन हमें पता ही है कि अगर हम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो nine point one into ten power minus thirty one और प्रोटॉन का मास कितना होता है one point six seven into ten power minus twenty seven. दोनों को पुट करोगे, मतलब तीनों को पुट करने के बाद आपकी जो वैल्यू है वो two point seven into ten की पावर नाइनटीन, मतलब थर्टी एट का जो है वो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 39 है कि which of the following is correct, कौन सा करेक्ट है। तो अगर हम बात करें एलसीआर सर्किट में the AC current in each element is different at any time having a different amplitude, नहीं ये वाला करेक्ट नहीं है। और नेक्स्ट हमारे पास है by analogy of resistance in a circuit be introduce the impedance Z in R L C series circuit, हाँ ये वाला सही है। यहाँ पे जो है जो इंपिडेंस है वो कितना होता है, R square plus XC minus XL का होल स्क्वायर या फिर एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर, हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो ये वाली लाइन आपकी सही है, तो ऑटोमेटिक ही आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 40 कि आपका जो है इलेक्ट्रिक करंट है कितना है, I equal to three T, T जो है सेकंड में है, करंट जो है एम्पियर में है, तो आरएमएस करंट आखिरकार आपका कितना आएगा। तो अगर इसमें हमें आरएमएस करंट निकालना है तो आई की वैल्यू थ्री टी है, तो हम यहाँ से हम लिख सकते हैं कि आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हम नाइन टी स्क्वायर हमें से ये भी लिख सकते हैं। अगर आई स्क्वायर की वैल्यू नाइन टी स्क्वायर है ना, तो हम लिख सकते हैं कि आई स्क्वायर जो क्या हो जाएगा वो नाइन टी स्क्वायर का हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, तो नाइन टी स्क्वायर कहाँ जीरो से वन तक, और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे देंगे देंगे डी टी का करेंगे जीरो से वन तक। जब इसे करेंगे इसकी वैल्यू आ जाएगी थ्री, मतलब I R M S की जो वैल्यू है ना वो अंडर रूट क्या हो जाता है आई स्क्वायर एम, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट थ्री एम्पियर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, that is under root three ampere. Next है क्वेश्चन नंबर 41 की द रेडियस ऑफ अर्थ आपको गिवन है, मतलब आर आपको गिवन है, and the specific charge on a proton आपको गिवन है, मतलब कि आपका चार्ज दिया हुआ दिया हुआ है। What should be the value of minimum magnetic field at a equator, मतलब कि बी आपको निकालना है, और such the proton moving velocity आपको गिवन है और अराउंड अर्थ आपको वेलोसिटी गिवन है, तो इसमें आपको निकालना है। अगर इसके फॉर्मूले को बात करेंगे तो हमारा क्या होता है क्यू वी बी, मतलब एफ जो होता है वो क्यू वी बी और इक्वल टू होता है एम बी स्क्वायर अपॉन में आर के। तो यहाँ से एक वी से we cut गया, मतलब आपको जो है वो बी की वैल्यू निकालनी है। यहाँ चार्ज गिवन है, मास गिवन है, रेडियस गिवन है, वेलोसिटी गिवन है, सब कुछ गिवन है, तो यहाँ से आपका मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा। जैसे मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करोगे, आपका कैलकुलेट करने के बाद three point one two into ten की पावर माइनस एट टेस्ला आपका यहाँ पर आने वाला है, तो ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 के रेसिस्टेंस है दो ओम का और made of a copper wire, specific resistance आपको दिया हुआ, मतलब कि रोज दिया हुआ है आपका, और आपका यहाँ पर आर दिया हुआ है। तो रेडियस ऑफ वायर जो लेंथ दिया हुआ है वो भी दिया हुआ है, फिर रेडियस ऑफ वायर आपको जो है वो निकालना है। तो हमें पता है कि एरिया क्या होता है, वो होता है पाई आर स्क्वायर के, और एरिया जो होता है वो रो एल बाई आर, मतलब R equal to rho L by होता है। तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। अब इस ए को हम छोड़ देते हैं और इन दोनों को अब हम इक्वल करते हैं। पाई की वैल्यू आपको पता है और हमें निकालना है रेडियस ऑफ वायर निकालना है, मतलब ये आपको निकालना है। रो दिया हुआ है, एल दिया हुआ है और आपको यहाँ पर आर भी दिया हुआ है, मतलब कि आपको सब कुछ गिवन है। तो यहाँ से आप आर की वैल्यू निकाल दोगे। जैसे आप आर की वैल्यू निकालोगे तो यहाँ पर आपका zero point three six seven आपका एम एम आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, ईएमएफ दिया हुआ है जहाँ पे एलआर सर्किट है जिसका कि इंडक्टेंस कितना है वो थ्री एम एच है और रेसिस्टेंस क्या है फोर ओम है। तो एम्पलीट्यूड ऑफ करंट आखिरकार क्या होने वाला है, तो यहाँ पर जो अगर आप जेड निकालोगे ना तो जेड क्या हो जाएगा under root R square plus में एक्सएल का स्क्वायर यहाँ पर आ जाएगा। ये तो ये आपका क्या आ जाएगा, इंपिडेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको आर भी गिवन है और एक्सएल की बात करोगे तो एक्सएल क्या होता है, एल ओमेगा होता है। तो यहाँ पे आपको एल गिवन है, थ्री एम एच दिया हुआ है, ओमेगा जो है आपका ये रहा थाउजेंड है। तो यहाँ से आप हम जो है एक्सएल निकाल देंगे। जैसे आप एक्सएल निकाल करके यहाँ से आप जेड निकालोगे तो यहाँ से जो आपका जो है वो जेड आ जाएगा, कितना आएगा आपका फाइव ओम आएगा। एक बार आप निकालोगे, जैसे आपका जेड आ जाएगा ना तो आई नॉट क्या होता है, ई नॉट बाई जेड होता है। तो ई नॉट आपको गिवन है फोर, तो फोर बाई जेड की जो वैल्यू है वो फाइव। जैसे आप फोर बाई फाइव रखोगे तो आपका zero point eight ampere, that is option number D इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44 है आपको कि Q one Q two Q three आपको पांच जो है वो यहाँ पर चार्ज दिया है, वन टू थ्री फोर फाइव आपको गिवन है और आपको गॉस लॉ ये होता है, तो which of the following is correct. मतलब आपका दो सरफेस है, एक तो ये सरफेस है, तो इस सरफेस में क्या होगा कि आपके सारे चार्ज के कारण आपका जो है वो आपका गॉस लॉ लगेगा, और अगर इस सरफेस की बात करोगे तो आपका Q2 और Q4 सिर्फ इन्हीं दोनों के कारण लगेगा। तो ये किसके अंदर लिखा हुआ है कि E on the L H S above equation contribute from all charges while Q on the जो इन साइड है उसके अंदर क्या हो जाएगा Q2 और Q4 के ही कारण है बस। तो ऑप्शन नंबर सी में गिवन है और यही आपका करेक्ट है, क्योंकि शुरू में क्या होगा आपके पांचों के कारण होगा और जो अंदर वाले में क्या होगा आपका सिर्फ दो के कारण होगा Q2 और Q4 के कारण, क्योंकि इस गॉसियन सरफेस में आपका सिर्फ Q2 और Q4 ही आपका पैक है। फिर हमारे पास इसमें असर्शन रीजन आ जाता है, तो कुछ असर्शन रीजन भी क्वेश्चन हम कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 45 है कि connection between the resistor in a meter bridge is made of thick copper strip. मतलब अगर आपने मीटर ब्रिज देखा भी होगा ना तो उसमें आपके काफ़ी ज़्यादा जो आता है वो मोटा जैसा आपका थिक कॉपर स्ट्रिप बनाई जाती है ताकि उसमें रेसिस्टेंस मिनिमाइज कर सके। बिल्कुल ये करेक्ट है, उसमें रेसिस्टेंस मिनिमाइज होता है। Resistance is inversely proportional to cross, मतलब resistance is inversely proportional to cross sectional area, ये भी करेक्ट है। इसीलिए हम क्या करते हैं कि इसका एरिया वो जो हम ज़्यादा, अगर हम एरिया ज़्यादा रखेंगे तो रेसिस्टेंस कम होगा, तो हम रेसिस्टेंस को मिनिमाइज कर रहे हैं, इसलिए क्या हो जाएगा इसमें आपका असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, और, और ये जो है एक दूसरे को क्या कर रहा है, रीजन जो है वो असर्शन को क्या कर रहा है, एक्सप्लेन भी कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए में है कि both assertion and reason are true and reason is correct explanation of A, तो ये आपका करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 कि अगर कोई भी पक्षी जो है वो बहुत ही ज़्यादा ना हाई पावर लाइन पे अगर गांव में देखते हो वहाँ पे पक्षी बैठ जाती है तो उस बर्ड्स को कुछ भी नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो क्या होता है कि उसका जो अर्थ से जो है ना वो सर्किट कंप्लीट नहीं होता है। लेकिन अगर कोई man standing on the ground touches the same line and get fatal shock, अगर कोई इंसान जो है अगर वो ग्राउंड पर खड़ा है और वो जैसे उसे टच करेगा तो बहुत ज़्यादा हाई शॉक उसे जो है वो लगने वाला है। तो ये दोनों चीज़ें अलग अलग, मतलब करेक्ट तो कह रहा है, मतलब ये भी कह रहा है कि हाँ भाई अगर बर्ड जो है वो ऊपर बैठा रहेगा हाई पावर पे तो उसे कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर कोई मैन जो है वो नीचे रहेगा और उसका मतलब जमीन पर रहेगा उस, उस इसी बार को टच करता है तो उसे हाई शॉक लगने वाला है। तो दोनों करेक्ट है, लेकिन रीजन जो है वो असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47 की दोनों अल्टरनेटिंग करंट और डायरेक्ट करंट एम्पियर में नापते हैं, बिल्कुल सही। कोई भी करंट को हम क्या करते हैं एम्पियर में नापते हैं, तो असर्शन तो आपका सही है। रीजन क्या है कि ampere can never be used to define alternating current as its direction, अगर इसकी डायरेक्शन कंटिन्यूस चेंज तो होती है लेकिन हम फिर भी जो है हम उसे डिफाइन मतलब एक तरह से नहीं कर सकते हैं। तो ये जो है आपका रीजन जो है वो आपका करेक्ट नहीं यहाँ पर गिवन है, मतलब रीजन करेक्ट नहीं है लेकिन असर्शन सही है, तो assertion is true but reason is false, option number C correct है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 48 की magnetic field line can be entirely confined within the core of toroid, मतलब अगर टोरोइड ये वाला होता है जो सर्कुलर वाला होता है toroid, but not within the straight solenoid, solenoid ये होता है, मतलब सोलेनोइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड आपके थोड़े बहुत बाहर भी होते हैं, लेकिन टोरोइड में बिल्कुल अंदर के साइड ही आपका पूरा मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो ये लाइन तो आपकी सही है। In a straight solenoid magnetic field line can form close loop, बिल्कुल नहीं, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती है विद इन द सोलेनोइड, तो ये आपका जो है आपका रॉन्ग हो गया, मतलब रीजन फॉल्स है, असर्शन ट्रू है, तो वो ऑप्शन नंबर सी है, assertion is true but reason is false. Next हमारे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को कनेक्ट करते हैं across a battery through a key, a dielectric slab constant K introduce between them, the energy which which is stored become K time, बिल्कुल सही। अगर हम इसमें ना अगर मान लो ये आपका आपका कैपेसिटर है, इसके अंदर आप के जो है कुछ भी आपका जो है डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करते हो तो उसके अंदर जो एनर्जी है ना वो के टाइम्स बढ़ जाती है, तो ये तो आपका सही है। और साथ ही कह रहा है कि आपका the surface density of charge on the plate remain constant, नहीं, अगर सरफेस सरफेस डेंसिटी की बात करोगे, सिग्मा की बात करोगे ना, तो ये भी के टाइम बढ़ जाने वाला है, लेकिन ये कह रहा है रिमेन कांस्टेंट, तो ये आपका रॉन्ग है, असर्शन सही है, तो इसका भी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो गया। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके आने वाले टाइम पे आपको और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। Thanks for watching.